हेलो फ्रेंड्स, Kha Pee Lo किचन में मैं Bharti Bhawsar आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बची हुई खिचड़ी का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं ये बची हुई खिचड़ी ले लेती हूँ। आज हम बची हुई खिचड़ी से जो है thepla बनाएंगे। तो ये मेरे पास एक कटोरी खिचड़ी बच गई थी। उसके बाद मैंने ये ककड़ी ली। ककड़ी को जो अपन विस निकालते हैं तो ऐसे काट लिया, उसमें चाकू से ऐसे छेद कर लिए और ये इसका जो है फेस निकलता है इसमें से वो निकाल दिया है। उसके बाद हमने इसको वॉश करके इसको छील लिया है। अब हम इसको किस लेंगे। आप कोई भी ककड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं और अभी तो इस मौसम में इस टाइप की ककड़ी आती है। तो ये देखिए मैंने ककड़ी आधी ली और इसमें जो खिचड़ी में है ककड़ी डाल दी है। उसके बाद मैं इसमें हरी मिर्च डाल देती हूँ। आज हम थेपले बना रहे हैं क्योंकि मेरे पास खिचड़ी जो है बच गई थी, उसका हम यूज़ कर रहे हैं। तो ये मैंने दो हरी मिर्ची बारीक काट कर डाल दी है। इसके साथ ही मैंने इसमें हरा धनिया भी डाल ही दिया है। अब मैं इसमें जो है थोड़ा सा दही का इस्तेमाल करूँगी। तो ये मेरे पास आधा कटोरी के समथिंग दही था, बट मैंने इसको वन फोर्थ कटोरी दही डाला। इसके बाद इसमें नमक डाला है। नमक आप हिसाब से ही डालें क्योंकि मैंने इसमें जो है खिचड़ी में ऑलरेडी नमक था। अब मैंने इसमें आधा कटोरी के समथिंग मैंने singhade का आटा डाल दिया है। आप singhade का आटा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और मैंने ये एक कटोरी खिचड़ी ली है, उस हिसाब से डाला है। आप कुछ भी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि हमने इसमें ककड़ी भी डाल रखी है और ककड़ी का जो पानी निकलता है वो भी इसी में ही डाल दिया है, इससे अच्छा टेस्ट आता है। अब मैंने इसको जो भजिए जैसा घोल होता है ना, उस टाइप का भी बनाया है। हम थेपले बना रहे हैं और यदि थोड़ा आप इसका बैटर पतला भी रखना चाहें तो भी ये आराम से बन जाएगा। तो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा अभी गाढ़ा बैटर लगा है, रख, लग रहा है। हमने 10 से 15 मिनट इसको रेस्ट देने दिया और इसके बाद हमने इसको ऐसे तवे पर फैला लिया। ये थेपले बनते हैं ऐसे, जो थोड़े मोटे बनते हैं वो थेपले बोलते हैं, और थोड़ा सा इसका बैटर पतला कर लो तो हल्के डोसे टाइप से बन जाते हैं और इसमें ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगता है। और बस आप इस्तेमाल नॉन स्टिक पैन का ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। आप थेपले बनाते हैं तो दो मिनट के लिए इसको ढक लें। ढकेंगे तो ये थोड़ा सा अच्छे से जो है सिक जाएगा। तो एक साइड गोल्डन ब्राउन हो गया है तो हम इसको जो है दूसरी साइड भी सेक लेंगे। और ये देखिए दोनों साइड अच्छे से सेकना है। और आप इसको मोटा या पतला दोनों तरीके से बना सकते हैं। यदि पतला बनाना चाहें तो थोड़ा सा पानी और बढ़ा दें, और यदि मोटा बनाना चाहें तो ये हमारा thepla भी बनकर रेडी है। Thank you for watching.